बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के लेक्चर, पिछले लेक्चर में हम लोग पढ़ रहे थे Direction Derivatives and Gradient. तो आज के लेक्चर में हम लोगों ने ये देखना है कि थोड़ा सा पहले रिकॉल कर लेते हैं कि डायरेक्शनल डेरिवेटिव की डेफिनेशन क्या थी। डायरेक्शनल डेरिवेटिव की आप लोगों के पास डेफिनेशन ये थी कि आ, हम लोग लेते थे किसी भी direction f of x y की, ये हमारे पास किसके इक्वल होता था कि f of x, f of x x y u one plus f of y x y u two. Direction derivative का आपके पास बेसिक मकसद क्या था कि आपके पास अगर पार्शियल डेरिवेटिव में आप जस्ट टू डायरेक्शंस लेते हैं एक्स एंड वाई, तो हम कहते हैं कि अलोंग एक्स डायरेक्शन या अलोंग वाई डायरेक्शन हमने पार्शियल डेरिवेटिव फाइंड करना है। लेकिन अब इसमें हमें क्या आ, कि अगर हमारे पास एक्स वाई प्लेन है तो उसके अंदर हम आ, कोई भी डायरेक्शन ले सकते हैं अलोंग एक्स एक्सिस या along y axis, specific x axis या वाई एक्सिस के अलोंग हम डायरेक्शंस नहीं ले रहे। हम लोग कह रहे हैं कि उस एक्स वाई प्लेन के अंदर कोई भी हमारे पास डायरेक्शन है, किसी भी डायरेक्शन के अलोंग हम लोग डेरिवेटिव फाइंड कर सकते हैं, इसलिए हम लोग डायरेक्शनल डेरिवेटिव की बात करते हैं MultiVariable calculus के अंदर। उसके बाद हम लोगों ने देखा था कि हमारे पास Gradient क्या होता है। Gradient is Gradient में हम लोग Gradient में हमारे पास क्या होता है कि एफ जो है वो कोई भी vector फंक्शन होता है। F is the vector function, vector function जो हमारे पास किस फॉर्म में गिवन होगा, gradient of f of x y is equal to f of x x y i. इसका मतलब है कि ये अब शो कर रहा है कि अब vector फंक्शन है ना, तो इसलिए ये शो कर रहा है कि अलोंग एक्स एक्सिस और आई डायरेक्शन में है। यहाँ पे हमने you one vector लेना है और यहाँ पे हमारे पास you to vector आएगा। देखिए यहाँ पे डायरेक्शन आ रही है हमारे पास आई और जे, एक्स वाई जे, तो इस it it is itself a vector. अब हमारे पास क्या होता है कि डायरेक्शनल डेरिवेटिव की हमारे पास Gradient फॉर्म क्या थी, Gradient फॉर्म, तो Gradient फॉर्म में हमारे पास क्या आता है, d u of x of x y. अब Gradient फॉर्म में ये हमारे पास क्या है कि देखो कि ये मैंने पिछले लेक्चर में आपको सॉल्व करके बताया था कि आपके पास ये Gradient फॉर्म कैसे बनेगी, f of x y dot u, तो ये हमारे पास you vector है।
तो खैर ये तो था हमारे पास पिछले लेक्चर का थोड़ा सा रिकॉल। अगर इसी तरह हमारे पास हो जाए ग्रेडियंट थ्योरम, हम देखते हैं कि हमारे पास ग्रेडियंट थ्योरम क्या कहता है। ग्रेडियंट Gradient थ्योरम में हम लोग बात करते हैं थ्योरम। Gradient थ्योरम से हमें क्या पता चलता है कि अगर हमारे पास क्या है कि let f be a function of two variable two variable that is differentiable. Condition क्या है कि जो डिफरेंशिएबल होने चाहिए, that is differentiable at point P of x y, at the point P of x y. तो फर्स्ट आपके पास क्या कंडीशन है कि the maximum the maximum value of directional derivative du f of xy at P is norm of gradient of f of xy. कि जब आपको कहा जाए कि एक आपको फंक्शन गिवन है और कहा जाए कि रेट ऑफ चेंज फाइंड करें और साथ ये बताएं कि इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या है, तो तब आपने क्या फाइंड करना है, ग्रेडियंट का नॉर्म फाइंड करना है। तो तब आपको पता चल जाएगा कि इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या आएगी। इसी तरह सेकंड पॉइंट आपके पास ये होगा कि the maximum value, the maximum rate of increase, rate of increase आप कैसे फाइंड कर सकोगे of f of x y at P of x y occurs in direction of gradient of f of xy. Mean आपको ये कहा जाए कि maximum rate of increase find करें और डायरेक्शन गिवन हो तो आपने जस्ट क्या फाइंड करना है, gradient of f of x y, तो आपको पता चल जाएगा कि मैक्सिमम रेट ऑफ इंक्रीज़ क्या है। तो अगर same for minimum case, minimum के लिए आप क्या लिख सकते हो कि this is corollary. Corollary में आप ये कह सकते हो कि अगर मिनिमम की बात आए ना, for minimum value, minimum value के लिए आपने अब देखो कि मैक्सिमम के लिए पॉजिटिव है तो मिनिमम के लिए क्या होना चाहिए, negative of gradient of norm of f of x y. This is for minimum case, minimum value के लिए।
और minimum rate of increase find करना हो, ठीक है, तो minimum rate of increase, minimum rate of increase अगर फाइंड करना हो तो वो आप किस डायरेक्शन में करोगे, negative of gradient of f of x y. Minimum के लिए नेगेटिव साइन और मैक्सिमम के लिए आप पॉजिटिव यूज़ करोगे। अब हमारे पास एक एग्जांपल है, उसमें कहा गया है कि suppose an X Y Z coordinate system is located in space such that the temperature T at the point X Y Z is given by formula T this. First of all आपने फाइंड करना है कि find the rate of change of T with respect to distance at the point P in the direction of vector I minus J plus K. तो फर्स्ट पार्ट को हम लोग सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या है कि ए पार्ट देखो, ए पार्ट में अब वो कह रहा है कि गिवन है, पहले तो सोल्यूशन, सोल्यूशन में आपने ये देखना है कि आपको गिवन क्या है। गिवन आपके पास है कि टी आपको गिवन है is equal to equal to hundred divided by x square plus y square plus z square. सबसे पहला पार्ट आपने फाइंड करना है rate of change with respect to distance and point this in the direction this. तो, तो यहाँ भी हमने क्या करना है कि रेट ऑफ चेंज फाइंड करना है। रेट ऑफ चेंज फाइंड करने के लिए आप देखो कि आपके पास कितने वेरिएबल्स हैं, एक्स वाई एंड जी। तो सबसे पहले तो आपको चाहिए होगा T of X, T of Y और टी ऑफ जेड। अब, अब यहाँ पे आपके पास फंक्शन जो है वो टी है, इसलिए मैं टी यूज़ कर रही हूँ। T of X three variables हैं, तो आपको थ्री वेरिएबल्स की रिस्पेक्ट से इसे डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, पार्शली डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग ये देखते हैं कि जितने आपके पास नंबर ऑफ़ इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स होते हैं उतने टाइम आपको फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करना पड़ता है। अब यहाँ पे हमें गिवन है vector, एक तो हमने ये फाइंड करना है, एक हमें गिवन है कि vector हमारे पास है आई माइनस जे प्लस के। तो vector गिवन है, पोजीशन vector गिवन है, हमने क्या करना है कि यूनिट vector फाइंड करना है। एक हमने यूनिट vector फाइंड करना है, एक हमने ये पार्शियल Derivatives लेने हैं और उसके बाद हमें रेट ऑफ चेंज फाइंड करना मिल जाएगा। अगर जस्ट होता ना कि आपने रेट ऑफ चेंज फाइंड करें, डायरेक्शन ऑफ vector गिवन ना होती, तो आपने क्या करना था कि सिंपली पार्शियली डिफ्रेंशिएट करना था। लेकिन जब आपको क्वेश्चन में डायरेक्शन गिवन हो जाए तो that case में आपने डायरेक्शनल डेरिवेटिव फाइंड करना होता है, आपने सिंपल पार्शियल डेरिवेटिव नहीं फाइंड करना। ये पॉइंट मस्ट याद रखना।
अब हमारे पास क्या है कि डेल Gradient ऑफ टी का फार्मूला क्या आएगा हमारे पास, Gradient ऑफ टी का हमारे पास क्या फार्मूला। अब देखो कि यहाँ पे हमारे पास क्या है कि अगर हम Gradient फाइंड कर लें तो Gradient फाइंड करने के बाद हम लोग यूनिट vector को मल्टीप्लाई करके Direction Derivative फाइंड कर सकते हैं। और नेक्स्ट पहले ये करते हैं हमारे पास कि partial T by partial x, तो मैं पहले यही फाइंड कर रही हूँ, मैं इस फार्मूला को यूज़ कर रही हूँ, डायरेक्शनल डेरिवेटिव के फार्मूला को नहीं यूज़ कर रही। द रीज़न इज़ दैट कि आप लोगों के पास देखो कि नेक्स्ट बी पार्ट में क्या है कि in what direction from P does T increase more rapidly. अब जब इंक्रीज़ की बात हो जाए या मैक्सिमम रेट ऑफ चेंज कहा जाए तो that case में मुझे Gradient की ज़रूरत होगी, तो इसलिए Gradient फाइंड, इसलिए मैं Gradient अगर फाइंड कर लूँगी तो मैं Direction Derivative भी फाइंड कर सकती हूँ। तो जब भी क्वेश्चन में अगर सिंपल डायरेक्शन गिवन हो और आपको कहा जाए कि आपने फाइंड करना है, कोई मैक्सिमम रेट ऑफ चेंज या इंक्रीज़ आपने नहीं फाइंड करना, तो that case में आप ये फार्मूला प्रेफर कर सकते हो। लेकिन अगर आपको ये कहा जाए कि मैक्सिमम वैल्यू फाइंड करनी है या maximum rate of increase find करना है तो that case में प्रेफरेबल चॉइस ये है कि आप लोग ये फार्मूला यूज़ करो, आप Gradient, Gradient पहले फाइंड कर लो। तो मैं यहाँ पे Gradient पहले फाइंड करूँगी, partial T by partial x I plus partial T by partial y j plus partial T by partial z k। तो डायरेक्ट रिज़ल्ट लिख रही हूँ कि partial T by partial x का रिज़ल्ट आपके पास आ जाएगा minus two hundred x divided by x square plus y square plus z square का होल स्केयर, और partial T by partial y का रिज़ल्ट आपके पास आ रहा है minus two hundred divided by two hundred y divided by x square plus y square plus z square का होल स्केयर, और partial T by partial z का रिज़ल्ट आपके पास आ जाएगा minus two hundred z divided by x square plus y square plus z square का होल स्केयर। अब जनाब हमारे पास क्या आ गया कि ये हमारे पास क्वेश्चन में आ गया। अब हमने फार्मूला जो लिखा था कि part gradient of T is equal to partial T by partial x i partial T by partial y j, उसके अंदर हम लोग ये वैल्यूज़ पुट करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा two hundred x divided by यहाँ पे आई आ जाएगा साथ इसके आई डायरेक्शन में x square plus y square plus z square का होल स्केयर प्लस प्लस नहीं माइनस हो जाएगा लेकिन खैर है, minus two hundred y j cap divided by x square plus y square plus z square का होल स्क्वायर और फिर एक बार फिर minus two hundred z k divided by x square plus y square plus z square का होल स्क्वायर। तो खैर ये अब आपके पास क्या आ जाएंगे, negative two hundred divided by, ये तो कॉमन टर्म्स हैं तो मैं कॉमन ले लूँगी, तो x square plus y square plus z square का whole square and this is x i plus y j plus z k. तो जनाब अब हमें साथ गिवन था कि पॉइंट के gradient of t at that point हमारे पास क्या होगा। पॉइंट हमें गिवन था वन थ्री नेगेटिव टू, तो एट that point पे जब हम फाइंड करेंगे gradient of t at that point, x की जगह वन, वाई की जगह थ्री एंड जेड की जगह एक्स वाई जी, तो ये आपके पास क्या आ जाएगा, negative two hundred divided by x y z को पुट करेंगे तो हमारे पास आ रहा है one ninety six i plus three j minus two k. लें जी, ये तो आपका आ गया Gradient का फॉर्मूला, लेकिन हमने तो जस्ट Gradient फाइंड करना ही नहीं था, हमने पूरा रेट ऑफ चेंज फाइंड करना था। तो रेट ऑफ चेंज के लिए हमारे पास जो vector था उसको हमें पहले यूनिट vector बनाना पड़ेगा। यूनिट vector बनाने के बाद फिर हमने ये फार्मूला लगाना है, तो हमारे पास Direction Derivative आ जाएगा। तो खैर चलें हम करते हैं। ए हमारे पास है i minus j plus k, तो जनाब इसका यूनिट vector आपके पास क्या आ जाएगा, A divided by magnitude of A which is equal to I minus j plus k divided by magnitude of position vector of A. आपके पास क्या आ जाएगा, square root of 1 का square plus 1 का square plus 1 का square, this is square root of 3। तो जनाब Directional Derivative आपका आ गया t at that point P, हमारे पास क्या आ जाएगा। अब ये तो हमने फाइंड किया हुआ है, इसको हमने जस्ट मल्टीप्लाई करना है इससे, क्योंकि हमारे पास क्या है, del of t P dot unit vector u. तो फार्मूला वेरी इंपॉर्टेंट है, इन्हें मस्ट रिमेंबर रखना। 200 डिवाइडेड बाय 196 ये, उसके बाद देखो मैंने पिछले लेक्चर में बताया था कि आई vector आई vector से मल्टीप्लाई होगा, जे vector जे से मल्टीप्लाई होगा और के के से मल्टीप्लाई होगा। I dot I जब मल्टीप्लाई होंगे तो वो वन होता है, इसलिए यहाँ पे जब आप आई वाले टर्म को आई वाले टर्म से मल्टीप्लाई करोगे तो उसके जगह सिंपल वन आ जाएगा। तो यहाँ पे जैसे करो I dot I आप करोगे तो this is one, three J dot J आपके पास क्या आ जाएगा माइनस थ्री, क्योंकि और लेकिन I dot J जो होता है वो आपके पास ज़ीरो होता है। तो ये कंडीशन मैं यहाँ पे लगा रही हूँ। तो जस्ट हम सेम सेम वाली टर्म्स को मल्टीप्लाई कर रहे हैं, divided by square root of three. तो this is approximately equal to two point four after calculation. तो ये तो था हमारे पास पार्ट ए का सलूशन। पार्ट बी का सलूशन हमने फाइंड करना है। पार्ट बी में हमारे पास कहा गया था कि हमने मैक्सिमम रेट फाइंड करना है, maximum rate of change find करना है। तो maximum rate of change find करने के लिए हमारे पास क्या था कि हमने फाइंड करना है norm of gradient of T find करना है एट that point, क्योंकि हमारे पास मैक्सिमम उसने कहा कि देखो इसमें पूछ रहा है कि what is the maximum rate of change of T at point P. तो पॉइंट पी पे हमने और हमने इंक्रीज़ भी बताना है कि किस फ्रॉम पी से हमारे पास कितना इंक्रीज़ हो रहा है। तो पॉइंट पी पे हमें बतानी है ये। तो देखो कि आपके पास डेल Gradient ऑफ टी की वैल्यू क्या है एट पॉइंट पी आपके पास ये है। तो जब ये वैल्यू आ जाएगी तो इसका मतलब है कि हमने इसी का नॉर्म लेना है, इसका नॉर्म लेंगे। इसका नॉर्म लेना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, अब norm of del of T मुझे लेना है, ये मैंने फाइंड करना है। तो तब मुझे पता चलेगा कि मैक्सिमम रेट ऑफ चेंज कितना आया है, ठीक है। तो मैक्सिमम रेट ऑफ चेंज के लिए तो देखो कि अब आपके पास उसने डायरेक्शन पूछी थी कि कितनी आपके पास जो maximum rate of change at P occur कर रहा है तो वो किस आ, किस डायरेक्शन में कर रहा है। तो वो हमारे पास क्या है डायरेक्शन हम ये लिख देंगे। तो पहला तो पार्ट हमने ये करना है कि the maximum rate of change, the maximum rate of change of T at P, point P occur कर रहा है in the occurs in the direction of direction of gradient Gradient जो है हमारे पास that is the direction of in the direction of vector, direction of vector minus I, क्योंकि यहाँ पे आपके पास क्या है कि minus I minus three J plus two K. अब कहोगे कि मैम ये माइनस कैसे आ गया, ये आपने क्या किया कि यहाँ पे तो ये पॉजिटिव था, आई पॉजिटिव था और ये नेगेटिव था, तो भाई ये नेगेटिव साइन जा रहा है अंदर, तो नेगेटिव साइन को अंदर लेके तो वो आपके पास ये डायरेक्शन आ गई vector की। अब हमने मैक्सिमम रेट ऑफ चेंज बताना है, maximum rate of change. Maximum rate of change के लिए आपको क्या फाइंड करना पड़ेगा, this one norm of gradient of T. तो ये फाइंड करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि इस वाली वैल्यू का नॉर्म लेना पड़ेगा। नॉर्म लेने का मतलब क्या है कि इस नेगेटिव साइन को तो हम अंदर ले गए तो ये हमारे पास वैल्यू आ गई थी 200 डिवाइडेड बाय 196 और यहाँ पे आ रहा था minus I plus minus three J plus two K. Okay, negative sign show करता है कि वो आपको मिनिमम रेट ऑफ चेंज क्या है, तो इसलिए हमने क्या किया कि हमें पॉजिटिव चाहिए था रेट ऑफ चेंज मैक्सिमम के लिए, क्योंकि मैक्सिमम के लिए हमारे पास positive gradient of this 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 this, तो this is positive gradient of f of x y, तो इसलिए हमने नेगेटिव साइन को वैनिश किया है, ये भी ध्यान रखना है। अब आपके पास क्या है कि हमने इसका लेना है जनाब नॉर्म, इस वैल्यू का हमने नॉर्म लेना है, तो उसका नॉर्म लेने के लिए हमारे पास क्या आएगा, माइनस आपके पास आ जाएगा, हमारे पास क्या है Gradient ऑफ टी मैं लिख देती हूँ एट पॉइंट पी। पहले हमारे पास क्या है 200 डिवाइडेड बाय 196 minus I minus three J plus two K, तो इसका norm of gradient of T at point P आपके पास क्या आ जाएगा, क्योंकि इसने आपको maximum rate of change find करना कहा है उस पॉइंट के ऊपर। तो यहाँ पे अब मेरे पास क्या आ रहा है कि 200 कांस्टेंट वाले टर्म पे नॉर्म नहीं अप्लाई होता, it's like it's treat like जब आप मॉड लेते हो ना थ्री ऑफ सी, तो आप क्या करते हो थ्री ऑफ एक्स लेते हो, तो आप ये करते हो कि कांस्टेंट थ्री के ऊपर आपका मॉड ज़्यादा अप्लाई नहीं होता। तो यहाँ पे कांस्टेंट वाली टर्म बाहर आ जाएगी और हमारे पास क्या होगा square root of फर्स्ट वाले टर्म का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर प्लस नेगेटिव थ्री का स्क्वायर प्लस टू का square. This is the it's like a magnitude. जब जैसे आप मैग्नीट्यूड फाइंड करते हो पोजीशन vector का, वैसे कि square root of first vector का स्क्वायर, सेकंड vector का स्क्वायर, थर्ड vector का स्क्वायर। तो 200 divided by 196 and this is square root of 1 plus 9 plus 4, whatever answer is. अब हम करते हैं एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 31। एक्सरसाइज के क्वेश्चन नंबर 31 में आपको कहा जा रहा है कि फाइंड करना है the electrical potential of V at X Y Z is this. तो गिवन है आपको v, गिवन हमारे पास आ गया v is equal to x square plus four y square plus nine z square. और हमारे पास क्या है कि उसने कहा है कि find the rate of change of v at point this in the direction from P to the origin. P से origin mean what he is saying कि यहाँ पे कोई पॉइंट P है, आपने ओरिजिन तक फाइंड करना है इसका rate of change. Mean the vector is going downward like this, sorry arrow is wrong, तो मतलब ओरिजिन तक। तो हमारे पास क्या है कि अब हमारे पास पॉइंट P यहाँ पे है, ठीक है, हमने ओरिजिन तक फाइंड करना है, ये आ गया ये, ठीक है, दिस इज़ द ओरिजिन। हमने रेट ऑफ चेंज फाइंड करना है और P पॉइंट हमारे पास गिवन है, पॉइंट हमारे पास है टू माइनस वन और थ्री। तो सबसे पहले तो हमें पोजीशन vector फाइंड करना पड़ेगा। पोजीशन vector, क्योंकि अब पोजीशन vector इसमें गिवन नहीं है, तो पोजीशन vector फाइंड करने के लिए आपके पास क्या फार्मूला है? जब मैंने कहा था कि दो पॉइंट्स गिवन हो तो आप क्या कर सकते हो, पोजीशन vector फाइंड कर सकते हो, position vector of first point minus position vector of second point. तो यहाँ पे हमारे पास क्या है कि अब ये vector क्या है, पी ओ पोजीशन पे है, डाउनवर्ड मूव कर रहे हैं ना, तो दिस इज पोजीशन दिस। अब इसका मतलब क्या है कि पोजीशन vector ऑफ जो ये वाली वैल्यू होती है इसमें से आपने O minus position vector of P, final minus initial, तो फाइनल वाली आपके पास क्या है, हेड है ओरिजिन। तो ओरिजिन पे तो आपको पता है कि vector क्या होता है, ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ओरिजिन पे आपके vector ये होता है। और पी vector हमारे पास, पी जो पॉइंट है हमारे पास वो हमें ये गिवन है, तो इसमें से हम माइनस करेंगे इस पोजीशन vector के फाइंड करने के, तो हमारे पास क्या ऑर्डर पेयर आएगा, negative two and this is one and this is negative three, क्योंकि पॉइंट हमारे पास ये है, इस पॉइंट में से हमने इस पॉइंट को माइनस किया तो हमारे पास ये वैल्यू आ जाएगी। समझ आइए? मीन क्या कर रहे हैं कि zero minus two then zero plus one and then zero minus three. तो ये आपके पास ये वैल्यू आ गई। तो हमारे पास जनाब पोजीशन vector आ गया। फर्स्ट ऑर्डर पे हमारे पास आई डायरेक्शन होती है माइनस टू आई, सेकेंड हमारे पास जे डायरेक्शन होती है प्लस जे, और थर्ड हमारे पास के डायरेक्शन हो जाएगी। तो मैग्नीट्यूड ऑफ ए अगर आप फाइंड करें तो आपके पास क्या आ जाएगा, स्क्वायर रूट ऑफ टू का स्क्वायर प्लस नेगेटिव टू का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर प्लस नेगेटिव थ्री का स्क्वायर, फोर और वन और नाइन आपके पास कितने हो जाएंगे, I think square root of fourteen बनता है। तो जनाब आपका यूनिट vector आ जाएगा। यूनिट vector आपके पास क्या आ जाएगा, A divided by magnitude of A, तो which is equal to minus two i plus j minus three k divided by square root of fourteen. Unit vector हमने फाइंड कर लिया। उसके बाद हमें फाइंड करने हैं v of x. V of x find करोगे तो मीन के differentiate equation this with respect to x, ये आप लोगों ने लिख लेना है पेपर में। यहाँ पे मैं डायरेक्ट कर रही हूँ, this is two of x. फिर वी ऑफ वाई फाइंड करोगे तो ये आपके पास क्या है कि इसका डेरिवेटिव, जब आप डेरिवेटिव लेते हो पार्शली तो आप बाकी वेरिएबल्स को एज अ कांस्टेंट ट्रीट करते हो, तो this is eight of y and v of z find करोगे तो this is eighteen of z. Okay, अब हमारे पास क्या है कि हमारे पास gradient of v of x of v of x y z आपके पास क्या आ जाएगा, this is v of x i plus v of y j plus v of z k. तो ये वी ऑफ एक्स आपके पास आ गया two of x i plus eight of y j plus eighteen of z k. ठीक है, तो यहाँ से अगर मैं टू कॉमन ले लूँ तो मेरे पास क्या आ जाएगा, x i plus four y j plus nine z k. तो हमें पॉइंट गिवन है और हमें रेट ऑफ चेंज फाइंड करना है। रेट ऑफ चेंज के लिए हमें डायरेक्शनल डेरिवेटिव चाहिए होगा। डायरेक्शनल डेरिवेटिव के लिए हमने इसमें क्या करना है, del of v at point five P find करना है। पी हमारे पास था two one minus two minus one और थ्री, तो एक्स की जगह टू आ जाएगा, वाई की जगह माइनस वन आ जाएगा और जेड की जगह थ्री आ जाएगा। तो हमारे पास क्या आता है, this is two, two of i minus four of j plus twenty seven of k.
अब हमने डायरेक्शनल डेरिवेटिव फाइंड करना है। D of u v of x y z हमारे पास क्या आता है, डायरेक्शनल डेरिवेटिव का formula gradient of v dot direction of unit vector v u sorry. तो ये आपके पास आ जाएगा two two of i minus four of j plus twenty seven k, और जो आपके पास यूनिट vector था वो आपके पास था one divide by square root of fourteen, और ये आपके पास था two of i plus j plus three k. तो यहाँ पे आपके पास क्या आ जाएगा, two divided by square root of fourteen, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो तो same term four minus four plus eighty one, तो ये दोनों कैंसिल आउट, तो this is one eighty two divided by square root of fourteen. अब हमारे पास जो डायरेक्शन है, डायरेक्शन बी पार्ट में हमने क्या फाइंड करना है, बी पार्ट बी पार्ट में आपने फाइंड करना है find the direction that produce the maximum rate of change at of v at P के। डायरेक्शन जो है हमारे पास vector के gradient of vector at point P हमने ये फाइंड किया हुआ है, तो Gradient की हमने डायरेक्शन बतानी है, तो ये डायरेक्शन हमारे पास आ जाएगी। तो डायरेक्शन हम सिंपली कह सकते हैं कि डायरेक्शन is that vector, जो Gradient का vector आता है दैट पॉइंट पे, two of i minus four of j plus twenty seven k. Constant वाली टर्म आपने बाहर ही रखनी है, उसे नहीं इंक्लूड करना है इसके साथ। एंड then हमारे पास क्या है कि सी पॉइंट हमारे पास आ जाएगा, this is positive not negative sign. C point आपके पास है कि आपने फाइंड करना है कि maximum rate of change, maximum rate of change आपके पास कितना है। तो मैक्सिमम रेट ऑफ चेंज के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसका नॉर्म फाइंड करना पड़ेगा। तो this is equal to two, norm के लिए आप क्या करते हो, norm of gradient of v आपके पास क्या आ जाएगा एट पॉइंट पी, ये आ जाएगा टू। इसी तरह जो vector है उनका स्क्वायर रूट, टू का square plus four negative four का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर, तो ये आपके पास क्या आ जाएगा two square root of four plus sixteen plus twenty seven का square, I think seven twenty nine, and this is two dot square root of ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर सेवन ट्वेंटी नाइन ही होगा। यस, तो यहाँ पे जो भी वैल्यू आ जाएगी ये आपने आगे कैलकुलेट कर लेनी है। खैर हमारा तो आज यही टॉपिक था कि हमने फाइंड करना था Gradient vector हमारे पास क्या होता है। तो होपफुली आज का लेक्चर आपको समझ आया होगा। तो जनाब थोड़ा सा रिकॉल करते हैं हम लोग कैलकुलस वन को। कैलकुलस वन में हम लोगों ने पढ़ा था कि हमारे पास इंक्रीजिंग क्या होते हैं, इंक्रीजिंग, डीक्रीजिंग, या आप एक्सट्रीम वैल्यूज़ क्या होती हैं। मिक्स एक्सट्रीम वैल्यूज़ में आप लोगों ने पढ़ा था कि absolute absolute maxima, absolute minima और लोकल मैक्सिमा, लोकल मिनिमा वगैरह आपने पढ़ा था। तो इंक्रीजिंग में हमारे पास क्या था कि अगर हमारे पास ये कोई भी पॉइंट एक्स वन है और ये कोई भी पॉइंट एक्स टू है तो ऑब्वियस सी बात है कि आपका फंक्शन क्या होता है, y is equal to f of x. तो जब आप एक्स चेंज करते हो आपका वाई ऑटोमेटिकली चेंज होता है। तो सपोज़ आपके एफ ऑफ एक्स वन का पॉइंट यहाँ पे आ रहा है और एफ ऑफ एक्स टू का पॉइंट आपका यहाँ पे आ रहा है, तो दिस इज़ द ये आ जाएगा। तो यहाँ पे हमारे पास अगर कोई भी एक कर्व आती है, दिस इज़ कर्व, मेरी कर्व हमेशा टेढ़ी हो जाती है, पता नहीं क्यों। खैर f of x one, f of x two, तो यहाँ पे हमारे पास क्या होता है कि this is the increasing function कि आप देखो कि एक्स वन की वैल्यू, एक्स वन पे एफ ऑफ एक्स वन की वैल्यू ये आई, एक्स टू जब आपने इसको इंक्रीज़ किया तो आपका फंक्शन भी इंक्रीज़ कर गया। तो बेसिकली इंक्रीजिंग फंक्शन में आपके पास क्या होता है कि इंक्रीजिंग के लिए कंडीशन होती है कि अगर आपका एक्स वन लेस है एक्स टू से तो आपका एफ ऑफ एक्स वन भी क्या होगा, लेस होगा एफ ऑफ एक्स टू से, जैसा कि इस केस में। तो डीक्रीजिंग के लिए आपके पास क्या होता है कि अगर मेरे पास कोई भी पॉइंट है एक्स वन दिस और एक्स टू मेरे पास दिस है, तो इस पे यहाँ पे मेरे पास एफ ऑफ एक्स वन आ रहा है और यहाँ पे मेरे पास एफ ऑफ एक्स टू आ रहा है। तो मीन के मेरे पास अगर कर्व देखूँ तो मेरे पास कर्व ये जा रही है। खैर तो यहाँ पे डीक्रीजिंग के लिए हम लोग क्या कहते हैं कि डीक्रीजिंग में हमारे पास क्या है कि अगर एक्स वन लेस है एक्स टू से, x one is less than x two, तो हमारे पास क्या होगा कि एफ ऑफ एक्स वन जो होगा वो ग्रेटर होगा एफ ऑफ एक्स टू से। तो this is kind of in increasing decreasing. और कांस्टेंट कब होता है, जब आपके पास वैल्यू दोनों की सेम आ जाए। मीन के यहाँ पे एफ ऑफ एक्स वन आ रहा है तो यहीं पे एफ ऑफ एक्स टू आ जाए, तो यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन आ जाए, तो this is the constant. Constant की है कि अगर आपके पास कांस्टेंट में आपके पास है कि for every x one, for all x one and x two हमारे पास क्या होगा कि एफ ऑफ एक्स वन जो होगा वो इक्वल हो जाएगा एफ ऑफ एक्स टू के। तो that's like a constant, constant की बात करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग जब एब्सोल्यूट एक्सट्रीमा, एब्सोल्यूट मैक्सिमा या मिनिमा की बात करते हैं, एब्सोल्यूट मैक्सिमा या मिनिमा की बात करते हैं, तो हम क्या कहते हैं कि हमारे पास क्या है कि अगर ये मेरे पास एक ग्राफ है, यहाँ पे मेरे पास एक पॉइंट ए है, यहाँ पे मेरे पास पॉइंट बी है, यहाँ पे मैं इसे फर्दर किसी भी इंटरवल्स में डिवाइड कर दूँ, C one, C two, C three, C four up to so on, तो यहाँ पे मेरे पास फंक्शन की वैल्यू स्टार्ट हो रही है यहाँ से, इस इंटरवल से, फिर उसके बाद ये फंक्शन जा रहा है, यूँ जा रहा है, देन मेरे पास इस फंक्शन के बाद ये यूँ होगा, उसके बाद ये फ़ौरन से इंक्रीज़ कर रहा है, देन डिक्रीज़ कर रहा है, यहाँ पे फिर इंक्रीज़ कर रहा है। तो यहाँ पे ये स्टार्टिंग पॉइंट है और ये स्टार्टिंग है और ये एंड है। तो देखो कि अगर मैं बात करूँ कि यहाँ पे मुझे मैक्सिमम वैल्यू बताओ या मिनिमम वैल्यू बताओ इस क्लोज्ड इंटरवल के अलोंग, तो जब भी मेरे पास इंटरवल क्लोज्ड हो जाए, मीन कि हमें वैल्यूज़ गिवन दे दी जाए कि ये इंटरवल है, कोई भी फंक्शन है आपके पास गिवन, तो आप बताओ कि इसका मैक्सिमम रेट ऑफ चेंज क्या होगा। तो आपने क्या करना है कि इस इंटरवल के अंदर अंदर वैल्यूज़ डाल के देखनी है, लाइक ये सब इंटरवल्स बनाने हैं और फिर देखना है कि जो मैक्सिमम वैल्यू है वो हमारे पास क्या है। जैसे इसमें देखो तो आपके पास सी थ्री वाली मैक्सिमम वैल्यू है, तो अगर मैं just close interval A B की बात करूँ तो मेरे पास मैक्सिमम वैल्यू ये है। लेकिन अगर मैं बात करूँ इंटरवल ए और सी की, इंटरवल ए और सी वन की बात करूँ तो यहाँ पे मैक्सिमम आपके पास क्या है, सी वन है। इसी तरह अगर मैं सी वन से सी फोर इंटरवल की बात करूँ तो यहाँ पे मेरे पास मैक्सिमम वैल्यू जो है वो हमारे पास कौन सी है, सी थ्री की, तो यहाँ पे आपके पास सी थ्री मैक्सिमम होगा। तो जब आप इंटरवल चेंज करते जाओगे आपकी मैक्सिमम वैल्यू चेंज होगी। लेकिन ये याद रखो कि हमेशा एब्सोल्यूट मैक्सिमा या एब्सोल्यूट मिनिमा वैल्यू जो होती है वो जस्ट एक होती है, मीन के मोर देन वन आपके पास एब्सोल्यूट मैक्सिमा या मिनिमा कहीं भी एग्जिस्ट नहीं करते। नॉट ओनली आपके पास ओनली वन मैक्सिमा या मिनिमा होगा, ओनली वन मैक्सिमा या मिनिमा होगा and minima in absolute case. ठीक है, तो एब्सोल्यूट के केस में आपका जस्ट एक सिंगल मैक्सिमा वैल्यू होती है या मिनिमा वैल्यू होती है, लेकिन लोकल मैक्सिमा मिनिमा आपके पास मोर देन वन हो सकते हैं क्योंकि वहाँ पे आपका इंटरवल बाउंड नहीं होता। अगर मेरे पास कोई इंटरवल गिवन नहीं है, रेंडमली वैल्यू इंक्रीज़ कर रही है, डिक्रीज़ कर रही है, इंक्रीज़ कर रही है, डिक्रीज़ कर रही है, तो दैट केस में मेरे पास more than one maxima minima हो सकते हैं। तो बेसिकली जो आपका लोकल मैक्सिमा और local minima point, local maxima local minima आपके पास वो होते हैं जो इसमें आपको इंटरवल गिवन नहीं होता, इंटरवल डिफाइंड नहीं होता, आपको रैंडमली वैल्यूज़ डाल के चेक करना पड़ता है कि फंक्शन कहाँ पे इंक्रीज़ कर रहा है, कहाँ पे डिक्रीज़ कर रहा है, तो मैक्सिमा मिनिमा वैल्यू फाइंड करते हैं। लेकिन जब इंटरवल गिवन हो तो वहाँ पे तो बात ही ख़त्म हो जाती है एब्सोल्यूट मैक्सिमा मिनिमा के लिए। तो लोकल मैक्सिमा मिनिमा के लिए आप लोगों ने पढ़ा था कि आप लोग फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट यूज़ करते हो, सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट यूज़ करते हो to find the local maxima या मिनिमा वैल्यू। तो ये तो थोड़ा सा रिकॉल था हमारे पास कैलकुलस वन का। फर्दर हम नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह पढ़ेंगे, यहीं से इसी रिकॉल से थोड़ा सा स्टार्ट करेंगे, इन चीज़ों को थोड़ा सा और देखेंगे और फिर हम लोग डिस्कस करेंगे कि हमारे पास मल्टी वेरिएबल में क्या होता है maxima minima. Thank you for uh, watching this video, and if you have any query then you can ask.